बच्चों हमने अपने पिछले वीजियो के अंदर भरत मुनी के निश्पत्ति वाद को देखा आज हम भरत मुनी के रस सूत्र की व्याख्या करेंगे भरत ने इस पश्ट का अपने रस सूत्रे की व्याख्या करते हुए इस पश्ट काहा है जिस प्रकार नाना प्रकार के वेंजनों, ओशदियों तता द्रव्यों के सयोग से भुजे रस की निश्पत्ती होती है उसी प्रकार गुड़ादी, द्रव्य, वंजरों तता ओशदियों से शाडवादी रस बने जाते हैं उसी प्रकार विविद भावों से सयुत दोकर इस्थाई भाव भी नाट्य रस रूप को प्राप्त करते हैं प्राप कहने का कातर है यह है कि जैसे चाना हम उसे खाते हैं कि हमारें अंदर रस रता है बोचन फेल बबाव द्वैक्ग थाप होती है इसी तरह ओशदिया भी अनेक रसों से समाहित होती है तो जिस प्रकार हम भूजन करते हैं उस प्रकार हमारे अंदर उस रस की निश्टती होती है जैसे मैंने आपको बताएं मीठा काने से एक उत्तम रस मीठी अनुभूती होती है उसी प्रकार कड़वा भूजन काने से एक तिक्त अनुभूती होती है, उसी प्रकार, जब हम कोई नाटक देखने जाते हैं, या हम कोई सिनेमा देखते हैं, तो सामने जैसा पात्र अभी नीद कर रहा होता है, जैसे वो रो रहा होता है, तो हमारे अंदर भी उस दया भावना का संचार उपाए, वही रस है, अर्था जब आलंबन उद्दीबन उचित हो उनके प्रभाव से आशरे में आंगिक, वाचिंग, सात्विक तता आहर्य अनुभाव प्रकट हो तता विविन संचारी भाव उस आशरे के इस्थाई भाव को यतोचित रूप से पुष्ट करते चले तो उस समय इन सबके संयोग से रस्की निश्पत्ती या सिद्धी होती है उद्धारनात एक कुशल नट और नटी दुश्यन्त वे शकुंतला की रूप में उपस्तित होते हैं वे पहले तपोवन के रमनिय कुझों में मिलते हैं ये क्या है एक विवाव है दोनों एक दूसरे के सौंदरे को देखकर विस्मित हो जाते हैं और त्रशित उत्सुक मेत्रों से एक दूसरे को देखते हैं अनि चप से जाती हुई शकुंतला चोरी चोरी पीछे मुर कर दुश्यन्त को देखते हैं क्या है और नुभाव है जो भाव हमारे साथ चल रहे हैं वियोग में कभी उतकंटा कभी निराशा से व्यक्त होकर वे एक दुसरे से मिलने को आतर हो जाते हैं या हमारा व्यवीचारी भाव है शकुंतला सोभागे से अपनी सकी की साहता से दुश्यन्द पर अपना प्रेम प जाता है तो जब यह सब विवाव अनुभाव विवविचारी भाव आदी का सेयोग कवीता संगीत रंग वहव या किसी चितर आदी की साहता से जिने भरत ने नाट्य धर्मी कहा है रंग मजपर प्रदर्शित किया जाता है तो सामाजिक के हिरदे में वासना रूप में इस उपस्तित रती भाव जागरत होकर उस चरम सीमा तक उत्विप्त हो जाता है वह सामजी क्वेक्ति अपनी चीजे भूलकर अपने अंदर जो भी है अपना सब कुछ भूलकर एवं देशकाल का अंतर भूलकर सामने उपस्तित घटना में जो सामने उसके नाटक चल रहा है जब वहाँ उसमें लीन हो जाता है और उनके जो भाव है वही अपने अंदर मेहसूस करता है तो वह चरम आवस्ता को प्राप कर यह भाव मैं कर देता है और यहुंद मही चेतना ही रस है जिसे मालेगे हम किसी वक्ति संगीत में गए है वहां हमने बहुत सुंधर भचन गा रहे हैं तो हम क्या अतर हुद्म ली ऊजाते हैं हमारे अंदर भी वही भाव जागरत हो जाते हैं जो वहाँ उस पातवरण में उपसीद है हम भी उसमें लीन होके आनन्द की अनुबूती करते हैं तो यह जो आनन्द की अनुबूती है यही रस है भारत के संपून रस सिधान के दो आधारभूत विशे है नाट्टे में रस की निश्पत्ति तथा नाट्टे रस का सामजिक आस्वाद यह सामजिक कौन है सामजिक अपन है मतलब जो व्यक्ति जो देख रहा है तो नाट्टे में रस की निश्पति जो मतलब जो पात्र अभीनीत कर रहे हैं वो इस प्रकार के बहाव जागरत कर लें की सामजिक जो आस्वाद कर रहे हैं जो उसको देख रहा है उसके अंदर भी वही भाव उपस्तित हो इन दोनों विश्यों से संबंदित प्रेश्ण उठते हैं कि रस प्रदात कोन सा है अर्थवा रस को रस क्यों कहा जाता है रस का आस्वाद किस प्रकार होता है पहले प्रेश्ण का उत्तर देते वे भरत ने समझाया है कि आस्वाद होने से अर्था जो आस्वाद हो वही रस है इसी जिस प्रकार नानावित व्यंजनों से संस्कृत अन का उप्योग करते हैं तता हर्ष का अनुभव करते हैं उसी प्रकार प्रसंद प्रिशक्त विवित भावो एबं अभीनियों दुवारा व्यंजित वान्चिक, आंगिक तता सात्विक अभीनियों से सयुद इस्ताई भावों का आस्वादन करते हैं तता हर्ष को प्राप्त होते हैं इसलिए नाटक के मार्थम से आस्वादित होने के कारण भी नाट्य रस कहलाते हैं दूसरे प्रेश्ण के उत्तर में उन्होंने कहा कि जिस प्रकार नाना प्रकार की व्यंजिनों, उशदियों और द्रव्यों के सयुद से रस की निश्पत्ती होती है उसी प्रकार गुण और द्रव्य व्यंजिनों एबं उशदियों से शट रस उप्पन होते हैं उसी प्रकार कभी हृदेगत इस्थाई भाव, विविन प्रकार के भावों जैसे विवादी के रूप को प्राप्त होने पर रसत्व को ही प्राप्त होते हैं भरते का आस्वाद तता आस्वाद आस्वाध्ध और जोड कि इसवे दूनों पक्षों का संश्लिस्ट संग्या नाठे रस है यह उसक नाठे के प्रमुखता थी और उना नाठे से ही लेकर रस का प्रतिपादन गया तो वही हम सब चित्र के अंदर उसको निरोपित कर देते हैं भरत का विचार होता है कि किवन मूल पात्रों की ही रसानों के कि सौंदरे तो चित्रों में भी होता है तो वही सौंदरे जो कलाकार ने अपने कृती में बनाया है वही सौंदर है देखने वाले के मन में भी उत्पन हो जाए वो भी उस कृति को देखकर आनन्द की प्राक्ति करें तो वही रसके उत्पती है भरत ने रस के तीन अंग बताए हैं इतिहासिक पात्र अनुकृता या दूसरा अनुकृता अभी नेता तीसरा दर्शक यानि कोई भी स्टोरी जो जिसको वो कर रहे हैं फिर उसका स्टोरी को अभी नीत करने वाला अभी नेता और तीसरा उसको देखने वाला अब इन तीनों में से सौद्र अनुभूती दर्शक की ही होगी एतियासिक पात्र की अनुभूती भेन है यदि एतियासिक पात्र को ये अनुभूती होती तो हमें क्या मतलब है प्रेशक नाटक देखने में क्यों रोची लेता इन प्रेश्णों के उत्तर बाद के व्यक्याकारों ने भी दिये हैं इस प्रकार भरत के रस विवेचन की मुख्य विशेशता हैं इस प्रकार है प्रथम रस आस्वाद नहीं आस्वाध्य है अर्थात अनुबूती नहीं अनुबूती का विशे है इस प्रकार रस विशेगत न होकर विशेगत है रस नाटक का अनिवार्य एवं सार तत्व है दितिया नाट्य रस का आधार भुज्य रस के समान भौतिक है वै वस्तूते एक प्रधार्त है विवित भावों से सहीव तोकर एवं त्रिबित अभीनेओ द्वारा व्यंजित इस्थाई भावी रस में परिवर्तित हो जाते हैं जिस प्रकार व्यंजन आदी में संस्कृत अन ही भोज्य रस का रूप धारन कर लेते हैं उसी प्रकार नाटे सामगरी द्वारप्रसुत इस्थाई भावी नाटे रस बन जाते हैं यहां इस्थाई भाव अन के समकक्ष है और नाट्य सामगरी व्यंजन उशदी आदी के तीसरा इस्थाई भाव रस नहीं है वरन रस का आधार है जैसे अन रस नहीं है किन्तु रस का आधार है क्योंकि व्यंजनादी में से संस्कत होकर भी रहे रस बनता है इस प्रकार नाट्य सामगली से संयोग थोकर इस्थाई भावी रस बन जाता है उधारनात रतीव इस्थाई भाव अपने मूल रूप में श्रिंगार रस नहीं है किन्तु नायक नाइका संयोग व्योग हर्ष वितक इस्मृती कटाक्ष आदी के प्रसंग में परिबत होकर त्रिबित अभीने और दुआरा जब रंगमच पर प्रस्तुत किया जाता है तो वह श्रिंगार रस का रूप धारन कर लेता है यहां यहां इस्ताई भाव के अभी प्राय नायक के इस्ताई भाव से है कभी अस्रह दैसे नहीं है नायक लोग का प्रतिनीदी होता है अतर नायक के इस्ताई भाव का अर्थ है लोग समाने का इस्ताई भाव पांचवा विशेष्टा इस प्रकार रस कला का आस्वाद नहीं है स्वेम कला या कलात्मक इस्तिती जो आस्वाद का विशे है छटी विशेष्टा इसकी इस प्रकार है कि सामाजिक याने जो दर्शक है इसका आस्वात रस रूप में हरशादी के रूप में करता है सेविन्थ हरशादी के भी दो अर्थ बताए गए हैं प्रथम रसास्वात के वल आनन में ही नहीं होता वरन विविन इस्थाई भावों के अनुसा विविन प्रकार का होता है दित्तिये भरत ने आदी की द्वारा हर्श फिरोधी अर्था कटू अनुभूतियों को वियंजिना नहीं की वरन कोतूल आदी की आनन में अनुभूतियों की और इंगित लिया है आठवा रस के आस्वात का अधिकारी सुमन सहा प्रेशक होता है आस्वात के रूपे रस प्रेशक का मनोमम प्रकीरिया है इस प्रकार भरत की रस विशेक यह परिभाशा विशेक करता है उनका मत निश्पत्ति वात के नाम से जाना जाता है जैसा कि मैंने आपको पढ़ा है तो पिछली बार में और यहां यह जो रज की व्याक्या किये यह भी निश्पत्ति वात के अंतरगत ही आती है इस प्रकार निश्पत्ती तता संयोग भारत के सूत्र मेंं संयोग तता निश्पत्ती शब्दों का अर्थ असपर्ष्ट है इनिको लेकर परवर्ती आचारियों में गहन विवाद भी दिखाई देता है संयोग शब्द निश्पत्ति का अर्थ जो उन्होंने बताया है बनना या हूना स्वरूप को प्राप्त होना निश्पत्ती का शाब्दिक अर्थ है निस प्लस पत प्लस गतो प्लस कितन अर्थात विशे शूर्प से स्थती प्राप्त करने के भाव को उन्होंने निश्पत्ती कहा है सईयोग शब्द का अर्थ सपष्ट करते वे भरत ने लिखा है कि जिस जो मैंने आपको बताया था कि जैसा हर्ष आदी का अनुभाव करते हैं हम किसी भी चीज को देख कर इसी प्रकार प्रशन प्रेशक विविद भावों एवं अभीनियों द्वारा हर्षित, व्यंजित, वाचिक, आगेक एवं सात्विक अभीनियों से सैयोग इस्थाई भावों का आस्वादन करते हैं यही सैयोग है सैयोग का अर्थ है इस्थाई भावों के साथ सम्वे योग या संकम इस्ताई भाव के साथ सैयोग होने से नाट्यरस बनते हैं या सिद्ध होते हैं इस प्रकार रस सूत्र का स्वेहं भरत के मतानुसार अर्थ है विवाव अनुभाव विवीचारी भावों को इस्ताई भाव के साथ सैयोग या ससंग होने से रसकी सिद्धी हो जाती है सईयोग का अर्थ यह ससंग है, सिद्धी के दो अर्थ हो सकते हैं, उत्पत्य अभाव, दूसरा निर्मिती, कोई वस्तु अपने किसी वस्तु रूप में रहती है, वह विशेई प्रकार के मात्रम से प्रकट होती है, वह सरजन का गोण है, इस प्रकार हमने भरत पूनी के रस की व्याक्या पड़ी अब हम अगले वीडियो में अन्य लोगों ने अन्य टीका कारों ने रज सिद्धान पे क्या क्या व्याक्या है करी उसके बारे में देखेंगे धन्यवाद